Hello friends, welcome to my YouTube channel Extrinsic Coaching. आज हम बात करने वाले हैं JE LICE 2016 का जो पेपर है उसके part one electrical electronics and communication के जो क्वेश्चन है उसके बारे में। मैं आपको बता दूं, आपको इस Question Paper में Important MCQ मिल जाएंगे अगर आपकी ब्रांच इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है। पर्टिकुलरली अगर आपने डिप्लोमा इंजीनियरिंग किया हुआ है तो आपके लिए यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जनरली जो क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछते हैं डिप्लोमा इंजीनियर्स के लिए, वैसे क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Very first question, in pure capacitance the voltage blank the current by blank degree. Voltage lead करेगा कि लैग करेगा और कितने डिग्री से लीड या लैग करेगा बाय the current, ये पूछा हुआ है। किसमें? प्योर कैपेसिटेंस में। In the pure capacitance, pure capacitance की हम बात करें तो in the pure capacitance voltage जो है वो लैग करेगा। हाँ, इन प्योर कैपेसिटेंस आपका जो वोल्टेज जो है वो लैग करेगा by the current. In general in pure capacitance current leads by the voltage by 90 degree. Okay, so अगर यहाँ पे उल्टा पूछ लिया है, यहाँ पे क्या पूछ लिया है, voltage lags by the current by 90 degree, तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा, option B is the correct answer. Okay, in pure capacitance the voltage lags the current by 90 degree. In general क्या होता है, in pure capacitance current leads by the voltage by 90 degree. आपका जो आरएलसी सर्किट्स होता है, हाँ एसी सर्किट्स है, उसका ये क्वेश्चन है। Next question, the unit of force in MKS system. Okay, MKS system unit of force क्या होता है? MKS system unit of force होता है न्यूटन, क्योंकि न्यूटन साहब ने बताया था फोर्स के बारे में। फोर्स क्या होता है, फोर्स कहते आ, कैसे आता है। हाँ, ग्रेविटेशनल फोर्स सबसे पहले, वेरी बेस्ट एग्जांपल, वो जो apple falling down from the tree, हाँ न्यूटन साहब वहीं पे बैठे थे उस ट्री के नीचे, तो उसने उसके बाद उस पर एक्सपेरिमेंट किए। हाँ, ऐसा क्यों हुआ, एप्पल नीचे ही क्यों आया, हाँ वैसा उसने एक्सपेरिमेंट, मतलब उसके बाद उसने वो नया इन्वेंशन किया, उससे पता चला कि यहाँ पे तो कोई फोर्स लग रहा है। तो क्योंकि फोर्स उन, उन्होंने ढूंढा हुआ है, फोर्स के बारे में सब कुछ उन्होंने बताया, तो उसका नाम से एमकेएस सिस्टम में यूनिट भी उसी के नाम से रखा गया है, that is newton. Okay, so option B is the correct answer here. Next question number 3, horse power. Horse power is the unit of, horse power is the unit of power. Horse power किसका यूनिट है? पावर का यूनिट है। Okay, one more thing I want to tell you about this JELICE is that we have started a special batch for JELICE 2022 recruitment. तो आपको अगर रजिस्ट्रेशन करवाना है तो टेलीग्राम पे एक ग्रुप है JE LICE करके, उस पे जाके आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। आप जैसे टेलीग्राम में जाके सर्च करोगे JE LICE, और मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है, तो सीधा वहाँ पे क्लिक करके भी आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। हाँ, टीचमिंट एप्लीकेशन है, उस एप्लीकेशन पे हम ये क्लासेस करने वाले हैं। क्लासेस की फ़ीस भी बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत नॉर्मल फ़ीस रखी हुई है। आपका जो सिक्सटीन अक्टूबर को एग्ज़ाम है उसके लिए ये क्लासेस हमने स्टार्ट किया है। ऑलरेडी बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं और बहुत सारे लोग जुड़ भी गए हैं। आपको अगर उसमें ज्वाइन होना है तो डिटेल में मैं आपको ये Paper Solution ख़त्म होने के बाद बताऊंगा, लेकिन आपको क्लास के लिए ज्वाइन होना है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, लिंक में जाके BSNL JE LICE के ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो और उसमें सारी डिटेल्स जो है मैंने दी हुई है वहाँ पे देख सकते हो। Paper Solution ख़त्म होगा, बाद में मैं आपको और डिटेल में सारा बताऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हॉर्स पावर, हॉर्स पावर यहाँ लिखा है हॉर्स पावर, पावर जो है हाँ उसको मेजर करने के लिए उसका यूनिट क्या होता है, किसका यूनिट है horse power. Horse power power का ही यूनिट है। हाँ, पावर को जब मेजर करते हैं तब हॉर्स पावर का यूज़ किया जाता है। हॉर्स पावर जो है वो कॉमन यूनिट है पावर का। Rate at which work done, हाँ पावर मतलब हॉर्स पावर क्या शो करता है, rate at which work done. Okay, next question, at the resonance the impedance of series RLC circuit is. At the resonance impedance of series RLC circuit, resonance पे क्या होता है सीरीज RLC circuit में? रेजोनेंस पे XL equal to XC होता है, तो XL equal to XC होगा। ओके, तो सीरीज रेजोनेंस में XL equal to XC होगा तो टोटल इंपीडेंस क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। Okay, so at resonance the impedance of the series RLC circuit will be zero, you can say. Okay, और आपका जो रेजोनेंस पे आपका सीरीज आरएलसी सर्किट में जो इंपीडेंस होगा वो ओनली एंड ओनली are होगा, ठीक है, मतलब ओनली रेजिस्टिव इंपीडेंस मिलेगा आपको। हम डिटेल में जब पढ़ेंगे सीरीज आरएलसी सर्किट के बारे में तो मैं आपको डिटेल में वहाँ पे बताऊंगा, ठीक है। Next, if the current in one K resistor is two milli ampere, the potential across the resistor is, potential across the resistor क्या होगा? हाँ, यहाँ पे ये पूछा हुआ है। हाँ, ऊपर के इस क्वेश्चन में आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि रेजोनेंस पे आपका इंपीडेंस जो है वो मिनिमम होगा, हाँ जीरो नहीं होगा। रेजोनेंस पे आपका जो इंपीडेंस है वो कैसा होगा, मिनिमम होगा, क्योंकि आपको रेजिस्टिव इंपीडेंस मिलेगा आर, ठीक है। इमेजनरी पार्ट जो है वो जीरो हो जाएगा। आपका जो नॉर्मल पार्ट है, हाँ इम्पीडेंस जो होता है सीरीज आरसी सर्किट में वो दो पार्ट में होता है। हाँ, एक तो आपका real part plus imaginary part. अगर ऐसा पूछा होता कि at the resonance imaginary part of the impedance तो वो जीरो हो जाएगा। हाँ, Z L is equal to R plus J X L minus X C ऐसा होता है। तो क्योंकि रेजोनेंस पे X L equal to X C हो जाता है, हाँ, तो इसलिए X L equal to S की होने, X L equal to X C होने की वजह से वो जो इमेजनरी पार्ट है वो जीरो हो जाता है और इसीलिए सिर्फ रियल पार्ट बचता है, इसलिए जेड मिनिमम ऐसा लिखते हैं। हाँ, तो मिनिमम रेजिस्टेंस बचेगा, मिनिमम इंपीडेंस पूछा है आपको तो मिनिमम इंपीडेंस बचेगा। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, जीरो करेक्ट आंसर नहीं होगा। हाँ, ये जिस सर ने अगर आंसर मार्क किया है उस सर का वो गलत है। Next, if the current in one K ohm resistor is two milli ampere, the potential across the resistor is. Okay, current का एक बहुत ही सिंपल इक्वेशन है, V is equal to I R. हाँ, V is equal to I R और ये इस, ये क्या है, this is Ohm's law. हाँ, और इस ओहम्स लॉ के इक्वेशन से बहुत सारे क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में पूछते हैं। तो अब यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, आई दिया हुआ है। आई क्या दिया हुआ है, टू मिली एम्पियर दिया हुआ है। आर दिया हुआ है resistance, that is one kilo ohm. Okay, kilo मतलब होता है टेन रेस टू थ्री, मिली मतलब होता है टेन रेस टू माइनस थ्री। तो ten raise to three, ten raise to minus three will get cancel out, so सिर्फ टू बच जाएगा। So V is equal to two volt is the correct answer. Okay, so option C is the correct answer here. Now यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, ये पेज जो है जिसने मुझे पेपर दिया है उसे ठीक से स्कैन नहीं हुआ है, तो मैं आपको उस क्वेश्चन पूरा पढ़ के बताता हूँ पहले, क्योंकि पहला क्वेश्चन जो है आपको समझ में ना आया ऐसा है। What is the effect of, actually पूरा क्वेश्चन यहाँ लिखा हुआ नहीं है, हाँ, मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि यहाँ पे ऐसा क्वेश्चन पूछा हुआ है, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है काफ़ी सारे एग्जाम में पूछते हैं, इसलिए। What is the effect of resistance, inductance and capacitance in transmission line. यहाँ पे सिर्फ what is of effect of inductance of the transmission line ऐसा पूछा हुआ होगा, ऐसा मुझे लग रहा है, लेकिन क्वेश्चन ऐसा होना चाहिए। तो resistance, inductance and capacitance transmission line में होंगे, हाँ, तो वो क्या करेगा, it causes the higher voltage drop, वो जो है वो हायर वोल्टेज ड्रॉप करेगा। ये ट्रांसमिशन लाइन का क्वेश्चन, क्योंकि ट्रांसमिशन आपके सिलेबस में है ट्रांसमिशन लाइन, तो ऐसा क्वेश्चन बनता है। ओके, जब हम ट्रांसमिशन लाइन पढ़ेंगे तो आपको डिटेल में बताऊंगा। इन ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो है question number seven, and EMF induce in coil due to change in current in the neighbouring coil is. ठीक है, एक कोयल में ईएमएफ इंड्यूस होता है due to change in current in neighbouring coil. देखो आपका जो ट्रांसफार्मर होता है उसमें ऐसा होता है, हाँ, एक कोयल यहाँ पे होता है और दूसरा कोयल होता है यहाँ पे। ठीक है, अगर यहाँ पे क्या पूछा हुआ है कि यहाँ पे जो करंट फ्लो हो रहा है वो चेंज हो रहा है, तो यहाँ पे जो ईएमएफ इंड्यूस होगा दूसरे कोयल में वो क्या होगा, तो वो सेल्फ इंड्यूस तो नहीं होगा कि उसी कोयल में होता तो सेल्फ इंड्यूस कहते हैं, क्योंकि दूसरे कोयल में जो है ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है इसलिए इसे म्यूचुअली इंड्यूस ईएमएफ कहते हैं। So option C is the right answer here. Okay, mutually induced EMF. Next, next question की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 7 में option C is the correct answer. Next question number 8, the power factor of purely resistive circuit is. Purely resistive circuit है तो उसका पावर फैक्टर क्या होगा? जीरो होगा। प्योरली रेजिस्टिव सर्किट है, इसका मतलब ये है कि रेजोनेंस हो रहा है, हाँ, या रेजोनेंस हो रहा है तो पावर फैक्टर जो है वो यूनिटी होता है। लेकिन प्योरली रेजिस्टिव सर्किट का मतलब ये है कि उसमें सी एंड एल है ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस ही है, तो पावर फैक्टर क्या होगा उसका? जीरो हो जाएगा। हाँ, आपका एल और सी दिया ही नहीं है तो पावर फैक्टर क्या होगा? जीरो होगा। Next question, question number 9, the formula of Ohm's law for the current I voltage V and R resistance is. मैंने ऊपर अभी आपको लिख के दिया V is equal to I R. Option B is the correct answer. This is Ohm's law, V is equal to I R. Option B is the correct answer here. Next question, which sorry यहाँ पे लिखा है with the increase of frequency the inductive reactance of the circuit will be. With the increase in the frequency, inductive reactance of the circuit will increase. Okay, option B is the correct answer. Inductive reactance of the inductor increases as frequency across its increases. Why? Because therefore inductive reactance is proportional to XL. That's why, huh? If you are writing, uh, XL, then XL is equal to omega L. Huh? Omega is nothing but you can write F is equal to 1 upon 2 pi. हाँ, आप ऐसा लिख सकते हो omega. So omega is equal to in proportion to F. यहाँ पे फ्रीक्वेंसी पूछा है, हाँ, ओमेगा होता है एंगुलर फ्रीक्वेंसी होता है, एफ जो है आपका नॉर्मल फ्रीक्वेंसी है, तो XL is equal to omega L होता है, इसलिए with the increase in frequency inductive reactance of the current will increase, इसलिए वो इंक्रीज होगा। अगर यहाँ पे आपको ऐसा पूछ लिया है with the increase in frequency inductive reactance, inductive sorry capacitive reactance, हाँ मतलब एक्स सी, तो वो डिक्रीज होगा, क्योंकि एक्स सी जो होता है वो वन अपॉन ओमेगा सी होता है, इसलिए ओमेगा का इनवर्स रिलेशन में है एक्स सी, तो वो डिक्रीज होगा। Okay, next question, Kirchhoff's law are applicable to. Kirchhoff law जो है वो डीसी और एसी दोनों सर्किट्स पे लगा सकते हैं। On both DC and AC circuits are applicable. Okay, Kirchhoff के दो law, KCL and KVL, Kirchhoff's current law and Kirchhoff's voltage law. Okay, that says that algebraic sum of the current or voltage meeting at one node will be equal to zero. Okay, उसी नोड पे आप सबका एल्जेब्रिक सम करोगे वोल्टेज या करंट का, तो इक्विवेलेंट क्या होगा? जीरो होगा। Okay, that is Kirchhoff law. Kirchhoff law is applicable to both AC DC circuit. It is not applicable to time varying magnetic field. हाँ, अगर टाइम वेरिंग सर्किट है ओनली टीआईवी पे वो जो है एप्लीकेबल है। हाँ, मतलब नॉन इनवेरिएंट, टाइम इनवेरिएंट, ये भी मतलब time invariant circuit and linear, LTI circuit उसे कहते हैं। लीनियर एंड टाइम इनवेरिएंट है तो आप किरचॉफ लॉ लगा सकते हो, टाइम वेरिंग सर्किट है तो किरचॉफ लॉ नहीं लगा सकते। हाँ, this law is also known as junction rule for the current and voltage. Okay, so these are the Kirchhoff's laws that are applicable on both AC and DC circuit. Next question, what is the unit of frequency? Frequency का यूनिट क्या होता है? Frequency का यूनिट होता है हर्ट्ज। एच जेड में लिखते हैं हम जनरली, किलो हर्ट्ज मेगा हर्ट्ज में फ्रीक्वेंसी को डिनोट करते हैं, आपको पता है। एक और बात मैं आपको बता दूं, काफ़ी लोग मुझे पूछ रहे थे कि सर Question Paper कौन सी लैंग्वेज में होगा। हाँ, 2018 का जो Question Paper है वो दोनों लैंग्वेज में था, हिंदी और इंग्लिश में। ये 2016 का Question Paper है जो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में ही था। तो यहाँ पे डिपेंड है, हाँ, ऐसा कुछ फिक्स कह नहीं सकते कि दोनों लैंग्वेज में होगा या एक ही लैंग्वेज में होगा। आपको जो प्रिपरेशन करना है, जो सारा पढ़ना है, वो इंग्लिश में ही पढ़ना है, वैसे ईजी रहेगा। हाँ, इंजीनियरिंग इंग्लिश में पढ़ना और इंग्लिश में करना जो है वो आसान है। So try to learn all the thing in English only. Okay, so it will be easier for you guys in the examination. Next question, a full wave bridge rectifier circuit uses the blank diode. अब जो रेक्टिफायर सर्किट है, half wave rectifier, full wave rectifier, वहां से इस क्वेश्चन पूछा हुआ है। जो फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर होता है उसमें चार डायोड का यूज़ किया जाता है। हाँ, बैक टू बैक चार डायोड लगाते हैं, ऐसे एक यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, ऐसे चार डायोड लगाते हैं। तो उसमें आंसर आएगा option C four. Next question number 14, transformer works on. Transformer किस पे वर्क करता है? ट्रांसफार्मर एसी डीसी दोनों पे वर्क नहीं करता है। डीसी दोगे तो ट्रांसफार्मर जल जाएगा। Transformer works on AC only. हाँ, स्टेप अप स्टेप डाउन, आपको पता है स्टेप अप मतलब आपका वोल्टेज जो है वो इंक्रीज करके देगा, स्टेप डाउन आपका वोल्टेज जो है वो डिक्रीज करके देगा। That is why transformer is use and that is what is the question. Next question, okay, a step up transformer increases voltage. Okay, voltage के लिए ही होता है। देखो अगर पावर या करंट इंक्रीज होता होता ट्रांसफार्मर से तो क्या होता? हाँ मैं आपको बताता हूँ, अगर कोई आंसर पावर कर देता है, पावर अगर इंक्रीज होगा होता ट्रांसफार्मर से तो क्या होता, आप दो वोल्ट का जो बैटरी है आपका, मतलब रिमोट का जो सेल होता है उससे आपका पूरा घर का सारा अप्लायंसेस चलता। हाँ मैं इतना ट्रांसफार्मर ले आता इतना बड़ा कि मेरा दो वोल्ट का डीसी बैटरी लगा दूँ और फिर उससे मैं मेरा मैं पूरा घर मेरा चलाऊँ। हाँ ये पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है। हाँ हाँ क्यों पॉसिबल नहीं है कि ट्रांसफार्मर जो है वो आ, सिर्फ और सिर्फ वोल्टेज इंक्रीज करता है। वहाँ पे जहाँ वोल्टेज इंक्रीज करेगा वहाँ करंट डिक्रीज कर देगा और आपका पावर जो है वो सेम रहेगा। ये ट्रांसफार्मर का बहुत ही इम्पोर्टेंट रूल है, हाँ या इम्पोर्टेंट प्रिंसिपल है, आप बता सकते हो। Step up transformer increases voltage only. So option A is the correct answer.
Next question number 16, a transformer having a thousand primary turns is connected to 250 volt AC supply. For a secondary voltage of 400 volt, the number of secondary turns should be. Okay, यहाँ पे एक इक्वेशन है ट्रांसफार्मर के टर्न के लिए, उस इक्वेशन से आपको सॉल्व करना है। ओके, फॉर्मूला क्या है? N1 by N2, N1 divide by N2 that is equal to V1 divide by V2. Okay, V1 divide by V2. तो यहाँ पे N1 आपको दिया हुआ है, हाँ सर दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? 1000 प्राइमरी टर्न्स दिया हुआ है। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है आपको? V1 दिया हुआ है, दैट इज 250 वोल्ट। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है? V2 दिया हुआ है, दैट इज 400 वोल्ट। तो आपको फाइंड क्या करना है? आपको N2 फाइंड करना है। Okay, so V1 divide by V2. Okay, देखो आपको N2 फाइंड करना है तो आप क्या करोगे, N2 यहाँ पे आ जाएगा तो V2 divide by V1 होगा। तो आप क्या लिखोगे N2 के लिए? V2 divide by V1 into N1। V2 क्या है आपका? 400 है, 400 divide by 250, 400 divide by 250, okay, और इंटू N1, N1 आपका क्या है? इंटू 1000 है। तो वो करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। ठीक है, क्या आंसर मिलेगा आपको? 1600 आंसर मिलेगा। तो यहाँ पे ऑप्शन में 1600 है, हाँ सर बिल्कुल है। So option A is the correct answer here. Okay, next question, question number 17. The blank feedback is used in oscillator. The blank feedback is used in oscillator. Oscillator में कौन सा फीडबैक का यूज होता है? पॉजिटिव फीडबैक का यूज होता है। हाँ, तभी तो ऑसिलेशन होगा। नेगेटिव फीडबैक का यूज़ करेंगे तो तो गेन जो है वो डिक्रीज होगा, पॉजिटिव फीडबैक का यूज़ करेंगे तो गेन जो है वो इंक्रीज होगा और आपको ऑसिलेशन मिलेगा। उसके लिए कंडीशन है इज बार्कहाउसेंस क्राइटेरिया। ओके, तो याद रखो पॉजिटिव फीडबैक सिर्फ और सिर्फ ऑसिलेटर में यूज़ होता है, बाकी कहीं यूज़ नहीं होता है। एम्पलीफायर और हर जगह पे नेगेटिव फीडबैक का यूज़ होता है। पॉजिटिव फीडबैक का एक ही एप्लीकेशन है, that is oscillator. Okay, next question FET से पूछ लिया है। एफईटी शायद आपके सिलेबस में नहीं है, फिर भी बहुत बेसिक्स क्वेश्चन पूछ लिया है। FET consist of source, drain, gate, all of above. हाँ, सब कुछ होता है एफईटी में, सोर्स भी होता है, ड्रेन भी होता है और गेट भी होता है। तीन टर्मिनल होते हैं एफईटी के, सोर्स, ड्रेन एंड गेट। उसके बाद एक होता है मॉसफेट जिसमें चार टर्मिनल होते हैं। एक बार जेटीओ के एग्जाम में पूछ लिया था, मतलब जेटीओ एलआईसी का एग्जाम में, हाँ, जिसमें सबस्ट्रेट भी होता है। Next, phase shift oscillator consist of numbers of, phase shift oscillator consist of numbers of RC circuit. ये क्वेश्चन जो है ये जेटीओ एलआईसी एग्जाम में भी बहुत बार पूछा हुआ है। हाँ, फेज शिफ्ट ऑसिलेटर का आरसी सर्किट में क्यों लगाया जाता है? क्योंकि आपको जो आरसी सर्किट है वो 180 डिग्री का फेज शिफ्ट देगा। आपका कॉमन एमिटर एम्पलीफायर उसमें यूज होता है जो 1 डिग्री का फेज शिफ्ट देता है। हाँ, ऑसिलेशन होने के लिए बारकाउसन्स क्राइटेरिया है कि टोटल फेज शिफ्ट जो है वो 360 डिग्री होना चाहिए, तभी आपका वो सही है। तो वो 360 डिग्री फेज शिफ्ट लाने के लिए 180 डिग्री आपका एम्पलीफायर का और 180 डिग्री आपका आरसी फेज शिफ्ट सर्किट का, ऐसे 180 प्लस 180 मिला के 360 किया जाता है। इसलिए option B is the correct answer here. Phase shift oscillator consist of the number of RC circuit. Okay, generally तीन आरसी पैरेलल में लगाए जाते हैं, हर एक आरसी 60 डिग्री का फेज शिफ्ट प्रोवाइड करता है, तो तीन आरसी से आपको 1 डिग्री का फेज शिफ्ट मिल जाएगा। ओके, ऐसा क्वेश्चन भी आपको पूछ सकते हैं। Next question number 20, inverter is use to. Inverter किसके लिए यूज होता है ऐसा पूछा है। आपको पता ही है, आप अपने एक्सचेंज में यूज करते ही हो। Inverter is use to convert DC to AC, DC से एसी कन्वर्जन करता है। आपको इन्वर्टर भी अवेलेबल रहता है। हाँ, आपका 12 वोल्ट डीसी से आपका 230 वोल्ट एसी कर दे या 12 वोल्ट डीसी से 115 वोल्ट एसी कर दे, that type of inverters are available in the market. Okay, so it will convert DC to AC. Next question, question number 21. If a 4 ohm resistor is connected across 48 volt battery, then the current drawn by the resistance is. Again देखो तीसरी बार इस क्वेश्चन आया सेम इक्वेशन से, V is equal to IR. Okay, मैंने आपको बताया ओहम का लॉ है V is equal to IR, और उसी ओहम के लॉ का यूज करके this is the third time this question came in this examination. Okay, if 4 ohm resistance is connected to 48 volt battery, अब क्या पूछा है, आर दिया है और वी दिया है और आई पूछा है, तो क्या करोगे, 48 डिवाइड बाय 4। ओके, 48 डिवाइड बाय 4 करोगे तो क्या आंसर आएगा, 12, 12 वन ज़ा 12, 12 टू ज़ा 24, 12 थ्री ज़ा 36, 12 फोर ज़ा 48। So this is the answer, option C 12 ampere is the correct answer. Okay, next the algebraic sum of current at the node. मैंने आपको ऊपर बताया था केसीएल, देखो यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लिया है, algebraic sum of the current at the node, algebraic sum of the current at the node will be 0। Okay, that is the KCL, Kirchhoff's current law कहते हैं इसे। Next question, question number 23, with the increase in temperature electrical resistance of the semiconductor, with the increase in temperature, देखो ये क्वेश्चन जो है अगेन JTU LICE में आ, दो तीन बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। हाँ, JTU LICE के प्रीवियस ईयर के पेपर मैंने बहुत सारे सॉल्व करवाया है, आप उसका एक पूरा प्लेलिस्ट है, आपको देखना है तो देख सकते हो। सिर्फ आपके सिलेबस के जो क्वेश्चन है, हाँ, बहुत ही आपको मतलब आउट ऑफ 100 ऐसे 10-15 क्वेश्चन मिलेंगे जो आपके सिलेबस के हो, वो आपको सॉल्व करना है तो आप सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि उसमें आईटी का भी सिलेबस था तो आईटी के क्वेश्चन भी है। आपको सिर्फ और सिर्फ कम्युनिकेशन और इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के रिलेटेड जो क्वेश्चन है वही सॉल्व करना है। हाँ, तो उसमें से काफ़ी, क्योंकि देखो यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन ऐसा आया जो जेटीओ LIC में बार बार पूछते हैं। The semiconductor starts conducting more as the temperature increases. Okay, that's why with the increase in the temperature electrical resistance of the semiconductor will decrease, because as temperature increases covalent bond will break, and which covalent bond will break, your current will increase, and your current will increase, then your resistance will decrease. Okay, so option B is the correct answer here. Next question, question number 24। यहाँ पे भी स्कैनिंग बहुत ही माइनर हुआ हुआ है, स्कैनिंग अच्छे से नहीं हुआ है हुआ है तो मैं आपको क्वेश्चन पढ़ के बताऊंगा, बाद में मैं आपको आंसर बताऊंगा। हाँ, क्वेश्चन रीडेबल तो है, वो हमारे लिए इनफ है। Which of the following classes amplifier has the lowest efficiency? Okay, class A, class B, class A B and class C. Class A का एफिशिएंसी जो है वो लोएस्ट होता है। ओके, ये सारे क्लासेस एम्पलीफायर जो है उसमें से क्लास ए का जो एफिशिएंसी है वो लोएस्ट होता है। कितना होता है ये अगर ये आपको पता है तो मुझे आपको कमेंट सेक्शन में आपको मुझे कमेंट करके बताना है। और दूसरा, सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी इसमें से किसका होता है ये भी आपको मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 की ओर आगे बढ़ते हैं। If two capacitors having capacitance of 4 Faraday and 6 Faraday are connected in parallel, parallel circuits of capacitor, parallel capacitance लगाओगे तो क्या होगा? ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, ये आपके एग्जाम में बार बार पूछेंगे क्योंकि कैपेसिटेंस इंडक्टेंस आपका सिलेबस में दिया हुआ है। तो पैरेलल कैपेसिटेंस लगाओगे आप तो पैरेलल कैपेसिटेंस में सम होता है। पैरेलल इंडक्टर और पैरेलल रेजिस्टर में R one R two divide by R one plus R two and L one L two divide by L one plus L two होता है। लेकिन पैरेलल कैपेसिटेंस में सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, सम होता है। तो आपको यहाँ पे बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लॉजिक पता है तो आप आंसर कर पाओगे। आपको क्या करना है, सिर्फ फोर प्लस सिक्स करना है। तो फोर प्लस सिक्स करोगे तो क्या आंसर आएगा सर? फोर प्लस सिक्स करोगे तो टेन आंसर आएगा सर। तो option D is the correct answer. Okay, next question, semiconductor materials have blank bonds. Semiconductor material में कोवेलेंट बॉन्ड्स होते हैं। Okay, so option A is the correct answer here. Octal equivalent of decimal number 105 is, 105 का ऑक्टल इक्विवेलेंट पूछ लिया है। 105 आपका नंबर है, आप ऑक्टल इक्विवेलेंट करने जाओगे ओके तो आपको 151 आंसर मिलेगा। देखो यहाँ पे आपको binary conversion number system detail में देखना है तो आप जो है वो डिटेल में देख सकते हो। हाँ, पूरा लेक्चर जो है वो पूरा लेक्चर आपको मिल जाएगा मेरा यूट्यूब चैनल है, उस पर मेरा एक यूट्यूब चैनल है जहाँ पे आपको जो है पूरा लेक्चर जो है वो मिल जाएगा नंबर सिस्टम के बारे में। वो लेक्चर एक बार देख लोगे तो आपको पूरा पता चल जाएगा कैसे कन्वर्जन करना है, बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है, वहाँ से आप कन्वर्जन कर सकते हो डेसिमल से ऑक्टल का। ओके, सिंपल वे ये भी है कि डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट करो, फिर बाइनरी को ऑक्टल में कन्वर्ट करो, तो भी आपको आंसर मिल जाएगा। आंसर जो है वो 151 आएगा। ठीक है, next, which of which is not output device in computer. ये क्वेश्चन बहुत पूछते हैं, जेटीओ में भी बहुत बार इस क्वेश्चन पूछ लिया है। इनपुट डिवाइस कौन से है, आउटपुट डिवाइस कौन से है, तो ये आपको लिख ही लेना है, इनपुट डिवाइस कौन से है, आउटपुट डिवाइस कौन से है। हाँ, कीबोर्ड जो है वो उससे हम इनपुट डालते हैं, वो आउटपुट डिवाइस नहीं है। मॉनिटर प्रिंटर जो है उससे आउटपुट निकलता है, मतलब वो आउटपुट डिवाइस है। कीबोर्ड माउस जो है वो इनपुट डिवाइस है। ये क्वेश्चन बार बार काफ़ी सारे एग्जाम में पूछा हुआ है। Next, in AM if modulation index is more than hundred percent. Okay, देखो यहाँ पे इन न्यू जो है वो क्या होना चाहिए, बिटवीन 0 टू 1 होना चाहिए, मैंने आपको बताया था। तो modulation index is more than hundred percent है तो क्या होगा, आपका वेव डिस्टोर्टेड हो जाएगा, इसे कहते हैं over modulation. Okay, your wave will get distorted. Option C is the correct answer here. Next, ये क्वेश्चन जो है जेटीओ LIC में भी 4-5 बार पूछा हुआ है। Next, the disadvantage of FM over AM is there. A FM का डिसएडवांटेज क्या है AM के ऊपर? एक ही डिसएडवांटेज है, वो है larger bandwidth is required. In FM generally larger bandwidth is required compare to AM, and that is the disadvantage of FM. Okay, the disadvantage of FM over AM is that the frequency modulation large bandwidth is required, while in case of advantages FM is less prone to noise and has a less power consumption or lower power consumption compared to AM. ये FM के एडवांटेज है। ओके, नॉइज भी कम होगा, पावर कंजप्शन भी कम होगा, लेकिन डिसएडवांटेज क्या है, larger bandwidth is required. Next question number 31, FM broadcast lies in. FM broadcast का बैंड क्या होता है, एफएम ब्रॉडकास्ट का फ्रीक्वेंसी क्या होता है, आपको पता है। हाँ, 88 मेगाहर्ट्ज से आपका 108 मेगाहर्ट्ज तक। ओके, आप एफएम सुनते हो ना, 92.5 एफएम या 198.3 एफएम। हाँ, तो ये सारे जो एफएम है वो कौन से बैंड में आता है ऐसा पूछा है। तो आपको फ्रीक्वेंसी डेजिग्नेशन बैंड जो पूरा होता है वो पढ़ोगे। हाँ, लोअर फ्रीक्वेंसी स्टार्ट करते हैं, L F, U very low frequency, then H F high frequency, then V H F very high frequency, then U H F ultra high frequency. Okay, तो आपको वो वी एच एफ बैंड में आएगा। So option A is the correct answer. अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट, जर्मेनियम इज, आपको पता है germanium and silicon both are semiconductor material sir. So answer will be option D.
Next question, for the transmission of normal speech signal, the PCM channels needs a bandwidth of. ये क्वेश्चन भी JTO में बहुत बार पूछा हुआ है, मतलब JTO LICE में। For the transmission of normal speech signal, PCM channel needs bandwidth of 64 kilohertz. देखो ये फिफ्थ और सिक्स्थ क्वेश्चन है जो JTO LICE के Question Paper से पूछा हुआ है। हाँ, ऐसे क्वेश्चन भी यहाँ पे पूछ लेते हैं, मतलब ये टफ क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, लेकिन अगर आप वो पेपर सॉल्व कर लोगे सारे तो आपको फिर इस Question Paper टफ क्वेश्चन जो है वो टफ नहीं लगेंगे। हाँ, वहाँ पे मैं आपको बताया आपको क्वेश्चन स्किप कर देने हैं जो IT related है और जो बाकी के सब्जेक्ट से है। आपको सिर्फ और सिर्फ आपका इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन, ये तीन सब्जेक्ट के जो क्वेश्चन है वही क्वेश्चन वहाँ से सॉल्व करना है। Next, if five ampere current flow in five ohm resistance then heat dissipated in resistance is. देखो अगर पाँच एम्पियर का करंट फ्लो होगा पाँच ओम के रेजिस्टेंस में तो हीट डिसिपेटेड क्या होगा। अब यहाँ पे sir V is equal to I R नहीं लगाएंगे, यहाँ पे क्या पूछा है आपको, हीट डिसिपेटेड मतलब पावर पूछा है। हाँ, P is equal to I square R, ये इक्वेशन है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। हीट डिसिपेशन क्या होता है, P is equal to I square R. तो आपका यहाँ पे आई क्या दिया हुआ है, मैं यहाँ पे पहले आपका लिख देता हूँ, हाँ, ताकि सबको समझ में आए। P is equal to I square क्या होगा, आई स्क्वायर होगा। यहाँ थोड़ा नीचे लिखते हैं तो शायद लिख पाएंगे, हाँ, आई स्क्वायर आर. ओके, तो आई क्या दिया हुआ है यहाँ पे, आई फाइव एम्पियर दिया हुआ है। आर क्या दिया हुआ है, आई फाइव ओहम दिया हुआ है। तो आप आई स्क्वायर करोगे मतलब फाइव का स्क्वायर क्या होगा, twenty five, twenty five into five, तो आपको क्या मिलेगा, one twenty five sir. So one twenty five joule, that is unit, joule is unit of power. Okay, so आपको आंसर मिलेगा one twenty five joule. Option C is the correct answer here. Next question number thirty five, which process is does which process is does not exist in analog digital conversion. हाँ, ये आपका क्वेश्चन पूछ लिया है डायरेक्टली पीसीएम का जो ब्लॉक डायग्राम होता है वहां से। पीसीएम का ब्लॉक डायग्राम डिटेल में आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। सैम्पलिंग, कोटेशन, एनकोडिंग होता है, डिकोडिंग नहीं होता है। ये क्वेश्चन भी ऐसा है जो JTO LICE में पूछा हुआ है। हाँ, ये सेवन्थ नंबर ऑफ क्वेश्चन है जो ऐसा आया जो JTO LICE के पेपर में पूछा हुआ है। Next, a byte is equivalent to eight bit. ये भी क्वेश्चन ऐसा है जो जेटीओ में बार बार पूछते हैं। हाँ, और क्वेश्चन नंबर ये है thirty six, the byte is equivalent to eight bit. A one byte is equal to eight bit होता है। तो आपको मुझे बताना है कि वन बाइट, हाँ, मतलब कितना निबल होगा, ठीक है, एट बीट तो होगा, एक बाइट में कितना निबल होगा और एक निबल में कितना बीट होगा। अगर आपको आंसर पता है तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना।
Next question, the term PNP and NPN use for transistor. PNP transistor, NPN transistor, ये हम आ, पढ़ते हैं। So option C is the correct answer. Frequency shift keying, देखो ये क्वेश्चन अगेन ऐसा है जो आपके लिए आउट ऑफ सिलेबस है। आपका जो सिलेबस दिया हुआ है उसमें एफ एस के है नहीं, हाँ आपका सिर्फ और सिर्फ एनालॉग और पी सी एम ही है, एनालॉग कम्युनिकेशन और पी सी एम ही है सिलेबस में। लेकिन फिर भी ये क्वेश्चन क्योंकि टेलीग्राफी में यूज होता है, बार बार इस क्वेश्चन पिटा हुआ क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में पूछते हैं, तो आप याद रख लेना। हाँ, तीन टाइप के शिफ्ट कीइंग होते हैं, amplitude shift keying, frequency shift keying and phase shift keying, A S K, P S K and F S K. तो जो फ्रीक्वेंसी शिफ्ट कीइंग होता है वो टेलीग्राफी में यूज होता है। Okay, option B is the correct answer here. Frequency shift keying जो है that is FSK is commonly used over telephone lines for caller ID. आपको कॉलर आईडी जो होता है, कॉलर नंबर जो डिस्प्ले होता है, उसके लिए एफएसके का यूज होता है। And remote metering application, there are several variation of this technology. बहुत सारे वेरिएशन है जो मैंने आपको बताया, ASK, PSK, FSK. The binary equivalent decimal, देखो ये दूसरी बार क्वेश्चन आया। हाँ, डेसिमल का बाइनरी कन्वर्जन करना है तो आपको नंबर सिस्टम कन्वर्जन मेरा जो लेक्चर है यूट्यूब पे वो देख लेना, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स लेक्चर सिक्स आपको मिलेगा जो नंबर सिस्टम करके है, उसमें आप पूरा देख लोगे तो आपको डिटेल में सारा समझ में आ जाएगा। बाइनरी कन्वर्जन पूछा है तो binary equivalent to the decimal forty five is represented by, आप कन्वर्जन करोगे तो आपको पता चलेगा हाँ one zero one one zero one ऐसा आंसर आएगा। नेक्स्ट, अब band pass filter is, band pass filter जो है वो कौन से मॉड्यूलेशन टेक्निक में यूज़ होता है, ये आपको मुझे आंसर करना है, हम पढ़ चुके हैं। हाँ, तो ये आपको मुझे आंसर करना है कमेंट सेक्शन में। और band pass filter use for passes only certain range of frequency and reject other. हाँ, ये बैंड पास फिल्टर होता है जो पर्टिकुलर एक ही बैंड को पास करता है, बाकी के सारे बैंड जो है उसको रिजेक्ट कर देता है। हाँ, तो ये पर्टिकुलर इस बैंड में जो आएगा उसी को पास कर देगा, बाकी सारा जो है वो क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। So option D is the correct answer. Question number forty one, if the supply frequency increases the skin depth is, ये भी जेटीओ का लेवल का क्वेश्चन है। हाँ, जेटीओ एल आई सी में इस क्वेश्चन बार बार पूछते हैं। स्किन डेप्थ का एक इक्वेशन है, उसी इक्वेशन से इस क्वेश्चन पूछ लिया है। Okay, if supply frequency increases skin depth will और स्किन इफेक्ट will decreases. हाँ, फ्रीक्वेंसी और स्किन इफेक्ट या स्किन डेप्थ का इनवर्स रिलेशन होता है, अंडर रूट में इनवर्स रिलेशन होता है। एक बार ऐसा भी जेटीओ में एलआईसी में पूछ लिया था कि स्किन डेप्थ इतना है तो आपका सप्लाई फ्रीक्वेंसी इतना है, तो सप्लाई फ्रीक्वेंसी इतना होगा तो स्किन डेप्थ कितना होगा। हाँ, अंडर रूट में इनवर्स प्रोपोर्शन है, ऐसा करके आप आंसर फाइंड कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, ये तो आपको आता ही होगा, आप डे टू डे लाइफ में यूज करते हो। ओके, अब fuse is inserted in, fuse कहाँ पे लगाया जाता है? हाँ, न्यूट्रल वायर में कि फेज वायर में, मतलब आपका लाइन वायर में आपका जो फ्यूज है वो फेज वायर में लगाया जाता है, दोनों में नहीं लगाया जाता, हाँ, क्योंकि वही वर्किंग है। तो आपका फ्यूज़ के बारे में थोड़ा डिटेल जानते हैं। हाँ, fuse is safety device in electrical plug और सर्किट। सेफ्टी के लिए आप यूज करते हो। It contains a piece of wire that melts where there is a fault in circuit so that the flow of electricity will stop. Okay, fuse is basically an automatic means of removing power from a faulty system, आप ऐसा भी कह सकते हो। Okay, fuse is a essential electrical safety device that operates to provide over current protection. अगर ओवर करंट हुआ तो उसका protection will provide by fuse. जो of electrical circuit, its essential component or element is a metal wire or strip that melts while high current flows through it. जैसे ही हाई करंट फ्लो होगा फ्यूज के थ्रू तो उसके अंदर जो मेटल वायर होता है वो क्या हो जाएगा, वो स्ट्रिप हो जाएगा। हाँ, वो क्या हो जाएगा, बर्न हो जाएगा। तो इसकी वजह से करंट फिर आगे पास नहीं होगा, तो आपका आगे का जो सर्किट है वो सेव हो जाएगा। Thereby, thereby interrupting or stopping the current in the circuit. This is a sacrificial device, meaning that one a fuse has operated, it becomes an open circuit and it must be replaced or rewired. So fuse consists of a metal strip or wire fuse element or small cross-sectional area compared to the circuit element of conductor mounted between a pair of electrical terminal and enclosed by a non-conducting housing. Fuse is arranged in series in circuit to carry all the current passing through the protected circuit. ये भी आपको पूछ सकते हैं, फ्यूज कहाँ लगाया जाता है, पैरेलल में कि सीरीज में? तो फ्यूज कहाँ लगाया जा सकता है, फ्यूज जो है वो सीरीज में लगाया जाता है sir. Okay, next, the size and construction of the fuse element is determined so that the heat produced for a normal current in a circuit does not cause the element to attain a high temperature. If too high current electrical flows, then element rises to a higher temperature and either directly melts or else melts the solder joint within the fuse, ultimately opening the circuit. जो मैंने आपको बताया क्या हो जाएगा, आपका वायर मेल्ट हो जाएगा और आपका ओपन सर्किट हो जाएगा। The fuse wire is always connected in the live wire of the electrical circuit. ये लाइन इंपॉर्टेंट है, fuse wire will always connected in the live wire और फेज वायर, हाँ, of the electrical circuit. So if the fuse is somehow put in the neutral wire in the circuit, then due to excessive flow of electric current, when fuse burns, current will stop flowing in the circuit, but the appliances will still remain connected to high potential point of the power supply through a live wire. Now, if a person touches the appliances, he has a chance of getting electric shock as person will come in contact with the live wire through that appliances. So the fuse is always connected in live wire. Okay, क्या होगा अगर हमने न्यूट्रल वायर में फ्यूज लगा दिया तो आपका लाइव वायर ऑन रहेगा और फिर अप्लायंसेस में करंट आएगा, पोटेंशियल आएगा। हाँ, सो।
That is why option A is correct here. Okay, so this is the detail explanation why we are using fuse, क्योंकि इस क्वेश्चन थोड़ा नया है, आपको वैसे पता ही है, लेकिन टेक्निकल मीनिंग जो है वो पता होना चाहिए, इसलिए मैं थोड़ा आपको डिटेल में बताया। Next question, in context to two port network which parameter does not exist. Two port में वाई पैरामीटर होते हैं, जेड पैरामीटर होता है, एबीसीडी पैरामीटर होता है, एच पैरामीटर होता है, एक्स पैरामीटर, ऐसा कुछ नहीं होता। हाँ, so option A is the correct answer here, H X parameter. Okay, X parameter जो है ऐसा कुछ भी नहीं होता टू पोर्ट नेटवर्क में। Next question, DC is converted into AC by, DC converted into AC by, अभी अभी हमने पढ़ा डीसी किस, DC is converted into AC by using inverter. Okay, ऊपर अभी हमने पढ़ा, एक ही क्वेश्चन दो बार पूछ लिया है। देखो अगर आपको एक लॉजिक पता है तो आप दो आंसर कर पाओगे। In computer the arithmetic and logical operation are perform by arithmetic and logic unit, that is nothing but ALU. Option B is the correct answer here. ये भी एफडीएम भी आपका सिलेबस में नहीं है, फिर भी पूछ लिया है क्योंकि टीडीएम आपका सिलेबस में है तो उन लोगों ने एज्यूम कर लिया है कि टीडीएम आता है तो एफडीएम आना चाहिए। हाँ, एफडीएम मतलब फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग होता है, क्योंकि मल्टीप्लेक्सिंग लिखा हुआ है तो आपको मतलब एफडीएम पता है, सिलेबस में है, ऐसा ही सोच लो, लिखा हुआ नहीं है पर्टिकुलर सिलेबस में एफडीएम, हाँ, इसलिए बता रहा हूँ मैं। FDM technique is blank in nature. FDM technique जो है वो एनालॉग में यूज़ होता है, टीडीएम जो है वो डिजिटल में यूज़ होता है। ये क्वेश्चन जेटीओ एलआईसी में अगेन पूछते हैं। देखो दिस एट और एट और ninth number of question out of forty six जो जेटीओ एलआईसी में पूछते हैं, ऐसा क्वेश्चन है। Next, in digital and NAND or NOR all are types of gate. ये क्या है? लॉजिक गेट है। Okay, operating system operating program नहीं है, क्या है? लॉजिक गेट है। So option C is the correct answer here. Next, to represent a binary number, to represent 35 in binary the number of bits required. Again देखो यहाँ पे नंबर सिस्टम से पूछ लिया है। हाँ, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया कि एक लेक्चर है जो मैं आपको आई बटन में भी प्रोवाइड कर दूंगा, जो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का है, नंबर सिस्टम का, आप देख लेना, सीधा वहाँ से जाके भी आप देख पाओगे। ओके, लेक्चर खत्म होगा बाद में मैं आपको आई बटन में प्रोवाइड कर दूंगा। लेक्चर सिक्स है digital electronics for competitive exam, lecture six ऐसा लिखा हुआ है, नंबर सिस्टम, वो आपको देखना है। तो ये आपका ये फोर्थ नंबर ऑफ क्वेश्चन है जो सॉल्व हो जाएगा। ओके, अब देखते हैं 35 को बाइनरी में रिप्रेजेंट कैसे करता है। 35 को आपको बाइनरी में रिप्रेजेंट करना है तो सबसे पहले चाहिए 32, this is one, then zero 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 one one, तो ये आपका हो गया 35 का रिप्रेजेंटेशन बाइनरी में। अब आपको क्या करना है, ये रिप्रेजेंटेशन तो हमने कर लिया सर बाइनरी में, बाद में यहाँ पे जो रिक्वायर है वो क्या पूछा हुआ है ये देखना है। हाँ, ये नहीं पूछा है कि आप कन्वर्जेशन करके बताओ, पूछा क्या है, पूछा ये है कि कितने नंबर ऑफ बीट्स आपको चाहिए। हाँ, ये कन्वर्जेशन करने के लिए नंबर ऑफ बीट्स रिक्वायर्ड ये पूछा हुआ है, तो आपको आंसर ये करना है कि ये कन्वर्जन कर रहे हो तो how many number of bits are required there. Okay, so to represent this कितने कितने वन है, देखो the number of bits required ऐसा पूछा है, एक्चुअली यहाँ पे नंबर ऑफ वंस रिक्वायर्ड ऐसा पूछना चाहिए था। कितने नंबर ऑफ वन है, वन टू थ्री, तो थ्री आंसर आएगा, लेकिन बीट पूछा है, हाँ, तो one two three four five six, six bit required है, तो option C is the correct answer. Generally ऐसा पूछते हैं कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ this number कितने नंबर ऑफ वंस आएंगे इसमें, यहाँ पे आपको डायरेक्टली बीट पूछ लिया है। Next, the satellite use for the communication is mainly, satellite जो कम्युनिकेशन में सबसे ज़्यादा यूज होता है वो है आपका geo stationary satellite. Okay, so option C is the correct answer here. Next question है आपका इन बाइनरी सिस्टम, देखो अगेन क्वेश्चन आया, हाँ ये fifth number of question is there from the number system conversion. Okay, तो आप वो लेक्चर एक बार देख लोगे तो आपको पाँच मार्क ऐसे ही मिल गए इस पेपर में। ओके, वो समझ में भी आ जाएगा सारा, मैंने बोर्ड पे बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। Binary system decimal is zero point eight seven five is represented as, यहाँ पे आपको क्या करना है, जीरो पॉइंट है तो पॉइंट के बाद क्योंकि है तो आपको मल्टीप्लिकेशन करना है, eight seven five multiply by two आप करोगे तो आपका वन पॉइंट सेवन फाइव आएगा, वन बाहर निकलेगा, point seven five multiply by two करोगे जीरो पॉइंट फाइव आएगा, अगेन वन बाहर निकलेगा, zero point five multiply by two करोगे तो वन आएगा, तो वन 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 मतलब zero point one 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 will be the answer. Option D is the correct answer. तो आपको मुझे ये बताना है, अगर इसको मुझे ऑक्टल में लिखना है, हाँ कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके आपको बताना है कि binary system decimal equivalent of zero point eight seven five in octal और हेक्स क्या होगा। हाँ ऑक्टल में इसे कैसे लिख सकते हैं और अगर हेक्स में लिखना है तो कैसे लिख सकते हैं। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप आंसर कर पाओगे। Okay, so this is all about the section one, that is the technical section, that is electrical, electronics and communication of your JTO LIC 2016 का जो पेपर है, हाँ वो एक पेपर मुझे किसी स्टूडेंट ने टेलीग्राम पे सेंड किया है तो मैंने आपको ये सॉल्व करवाया। अगर आपके पास भी कोई Previous Year Paper अवेलेबल है तो आप ज़रूर मुझे टेलीग्राम ग्रुप में सेंड करना, तो वो पेपर भी मैं आपको यहाँ पे सॉल्व करवाऊंगा। Paper Solution बहुत ही इंपॉर्टेंट है जब आप कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन करते हो तब, क्योंकि आपको आइडिया लगेगा कि कैसे क्वेश्चंस पूछते हैं और उसी से आप उस हिसाब की प्रिपरेशन जो है वो कर पाओगे। Okay, so this is all about this paper. Thank you very much, thanks for watching.